हाई फ्रेंड आप मेरे लेटेस्ट अबडेट्स अपने मेल में पाने के लिए youtube.com slash hindi techtutes टाइप करके यहां subscribe बटन प्रेस करिए अगर आप subscribe बटन प्रेस करोगे तो हर दिन में जो कुछ भी latest अबडेट्स लाता हूँ ना वो सीधा आपके मेल पर आ जाएंगे friends आप कोई image को text में convert करना चाहते हो तो दीखे मैंने आपको बहुत सारे sites बताए थे softwares बताए थे apps भी बताए थे ठीक है तो आज के studio में दीखे हम लोग एक अच्छा सा site दीखेंगे उस site का नाम है keep.google.com ठीक है आप क्या करोगे यहाँ keep.google.com पर जाने के बाद आप यहाँ से कोई एक image को इसमें upload करके उसका text extract कर सकते हो वरना देखे आप direct यही काम अपने mobile पर भी कर सकते हो जैसे आप mobile पर जाकर कोई एक browser open कर लीजे open करने के बाद यहाँ आप keep.google.com को search कर दीजे सेर्च करने के बाद आपके पास इस तरह का एक site open हो जाएगा open हो जाएने के बाद देखे आपको यहाँ एक picture का symbol लिखाई देगा उसे पहले देखे आप यहाँ no thanks प्रेस कर दीजे ठीक है no thanks प्रेस करने के बाद यहाँ picture का symbol दिख रहा है इसको tap करिए tap करने के बाद आपके पास कौन सा भी picture है ना उसको photo निकाल सकते हो तो देखे उसके लिए आप keep.google.com को open कर लिए ओपन करने के बाद देखे जैसे आपके पास computer पे कोई picture पड़ी हो या आप internet से भी कोई picture उठा सकते हो जैसे दीखे मेरे पास यहाँ एक picture है इस पर right click करता हूँ और यहाँ copy image address select कर लिए ठीक है select करने के बाद दुबारा से आप यहाँ आकर यह picture का symbol है इस पर click करिए और यहाँ वो जो copy किया थन address उसको यहाँ paste करिए और open करिए open करते ही होगा यह कि वो जो picture आपने copy की थी ना वो इसमें upload होना शुरू हो जाएगी ठीक है इसमें upload होने के बाद आपको यहाँ तीन dots दिख रहे हैं इस पर press करना होगा और यहाँ आपको एक option दिखाई देगा grab text ठीक है उसको press करते ही इसमें जो कुछ भी text है ना वो सार आपको मेरा वीडियो पसंदा है तो like button प्रेस करिए facebook के जरीए twitter के जरीए google place के जरीए whatsapp के जरीए इस वीडियो को share करिए thank you